Hello Everyone, आपके दौनों गालों में बहुत सारी जाईया हो गई हैं, आपके नाक में बहुत सारी जाईया हो गई हैं, आपके माते में बहुत सारी जाईया हो गई हैं, और आपको जाईया कई सालों से हैं, आट से दस साल हो गई हैं, आपके चेहरे में जाईया हैं, जाईया को ठीक करने के लिए बहुत सारे घरेली उसके अपना चुकी है उससे आपकी जहाईया ठीक नहीं हो रही है या फिर आप बहुत सारी क्रीम कर इस्तमाल कर चुकी है साल्प अब गई और वहां बताया मेडिकल इस्टोर तो वाले बेक और उसने आपको क्रीम दिए आपने उस क्रीम को लगाया जो जहाइयां कुछ तरी पद्रहों की आपकी जहाइयां दब आप से आपको दोवार है जहा जब दोवारा आपको जाया हुई अब आपके पूरे गाल में हुई पहले आपका आधा गाल कबर खा जायों से अब पूरा गाल कबर हो गया जायों से जाया आपकी लगातार दिन पर दिन बढ़ती ही जा रही है आपकी चहरे की हमारे पास जब भी पेसेंट आते हैं अपनी जहाईयों को लेकर बहुत सारी क्रीम इस्तमाल करकर आते हैं बहुत सारी दवाईयां खाकर आते हैं जब उनकी इसके पूरी तरीके से खराब हो जाती है तब हमारे पास पेसेंट आते हैं और बोलते हैं कि मैंने इतनी सारी दवाईयां खाया हूं इतनी सारी क्रीम का इस्तमा जिसके कारण बहुत ज्यादा अंकमफर्टेवल करते हैं जाइए पुर ठीक करने के लिए आज मैं आपको बहुत ही अच्छा हूं मैं पते रह बताने वाली हूं सबसे पहले मैं आपको क्रीम बता देती हूं कौन सी क्रीम आपको इस्तिमाल करना है इस क्रीम का नाम है ग्रेस लेकिन दूप वाले एरिया पर आपको नहीं जाना है स्क्रीम को लगाने के बाद साथम यह बता देती हैं क्यों साब्साइब बहुत ही इफेक्टिव है इस रोप आपको लेना है तीन टाइम ओनिंग आफटरनून नाइट बीस बीस डॉप आधा का पानी में पानी गरम कर लेने से आपको कोई साइड एफेक्ट बिल्कुल नहीं मिलेगा आपके आपको नीचे डाल सरकल है बहुत सारे ब्लैक आपको स्पाट पढ़ गए हैं आपके गालों में तो इस कंडीशन में भी आप इस डॉप को यूज कर सकते हैं के चहरे में बहुत ज्यादा इसकिवास कर् wholly लगे हैं कारण जानना चाहते हैं आपको मेरी सकें बीडिई को साथ बताई हो कि ज्धाया की हो जाती है क्या कारण होता है ज्याया होने का